साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल Success Junction एक कदम सफलता की ओर में। और हम लेकर के आ गए हैं आपके लिए व्यापमं यानी एमपीपीबी और MPPSC के द्वारा 2012 से अब तक पूछे गए कुछ अलग टाइप के कुछ कठिन प्रश्न जो दूसरों से आपको अलग बनाएंगे। जी हाँ, ये पक्का है। देखिए, एग्जाम जो है वो तीन लेवल पे होता है। सबसे पहले चालीस परसेंट प्रश्न बिल्कुल सरल होते हैं, उसके बाद चालीस परसेंट प्रश्न मॉडरेट लेवल के होते हैं, थोड़े कठिन थोड़े सरल, लेकिन जो लास्ट के बीस परसेंट बचते हैं वो बीस परसेंट प्रश्न ऐसे होते हैं जो बिल्कुल अलग होते हैं, जो आप पहली बार देखते हैं, और वही बीस परसेंट प्रश्न जो है वो कंपटीशन अब क्रिएट कर रहे हैं, क्योंकि लोगों की इतनी तैयारी हो गई है कि मॉडरेट और सिंपल लेवल पर उन्होंने कंट्रोल पा लिया है। तो हम आपको कुछ ऐसे ही प्रश्नों से मिलाएंगे जो अब तक आए हुए हैं, जिन्होंने कंपटीशन क्रिएट किया है एग्जाम्स में। तो आइए चलते हैं सीधे प्रश्नों की ओर। आपको यहाँ पर MPGK, GEOGRAPHY और HISTORY के कुछ प्रश्न ऐसे मिलेंगे जो थोड़े अलग टाइप के हैं। तो सबसे पहले आपके सामने एक मोटिवेशनल थॉट होगा जो आपके अंदर ऊर्जा का संचार करेगा, आपको अपने पथ की ओर अग्रसर करेगा, अपने पथ की ओर और तीव्रता के साथ में प्रसारित करेगा। तो पहले मोटिवेशनल थॉट देखते हैं, उसके बाद आपको हम प्रश्नों की ओर लेकर के चलेंगे। महत्वपूर्ण प्रश्न है, इन प्रश्नों को अगर आप कवर कर लेते हैं तो आप दूसरों से अलग हो जाएंगे, क्योंकि बीस परसेंट में ही अब जो है कॉम्पिटिशन रह गया है। तो MP police, MPSI, MPPSC आदि सभी एग्जामों के लिए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण होने वाली है ये सीरीज जो हम आपके लिए लेकर के आए हैं। तो देखिए, शाम सूरज को ढलना सिखाती है, समा परवाने को जलना सिखाती है, और गिरने वाले को होती तो है तकलीफ, मगर ठोकरें इंसान को चलना सिखाती हैं। तो कितनी भी तकलीफ होती रहे, कितनी भी ठोकरें लगती रहें, लेकिन आपके सामने, आपकी आंखों के सामने सिर्फ आपका लक्ष्य होना चाहिए। चलिए प्रश्न नंबर एक की ओर चलते हैं और देखते हैं कि किस तरह के कॉम्पिटिशन क्रिएटर प्रश्न आते हैं। प्रश्न नंबर एक है, जब सूर्य कर्क रेखा के ऊपर लंबवत चमकता है तो उस स्थिति को क्या कहते हैं? आइए इसका आंसर देखते हैं। तो इसका आंसर है नो सैड जोन कहते हैं, जब सूर्य बिल्कुल कर्क रेखा के लंबवत चमकता है। जब सूर्य हमारे ऊपर बिल्कुल लंबवत चमकता है तो क्या होता है, हमारी कोई परछाई नहीं बनती है, और इसी स्थिति को क्या कहते हैं, नो सैड जोन कहते हैं। याद रखिएगा, सारे के सारे प्रश्न MPPSC और MP police और एमपी के अन्य एग्जामों में आए हुए हैं, वहां से हमने इसको सिलेक्ट करके आपके लिए हम ये सारे प्रश्न लेकर के आए हैं। चलिए प्रश्न नंबर दो की ओर चलते हैं। तो प्रश्न नंबर दो है, समुद्र के अंदर पाए जाने वाले सपाट शीर्ष वाले पर्वतों को क्या कहते हैं? जी हाँ, समुद्र के अंदर भी पर्वत पाए जाते हैं। तो जिन पर्वतों के सपाट बिल्कुल, मतलब जो शीर्ष होते हैं वो बिल्कुल सपाट होते हैं, मैदानी तरह के होते हैं, उन पर्वतों को क्या कहा जाता है, यह आपसे पूछा जा रहा है। आइए इसका आंसर देखते हैं। तो उन पर्वतों को गाइऑट कहते हैं। क्या कहते हैं? गाइऑट कहते हैं, याद रखिएगा। प्रश्न नंबर तीन की ओर चलते हैं। तो प्रश्न नंबर तीन है, भारत में कागजी मुद्रा का श्रेय किसे जाता है? किसके द्वारा यहां पर भारत में कागजी मुद्रा को चालू किया गया था? आइए इसका आंसर देखते हैं। तो इसका आंसर है जेम्स विल्सन। तो जेम्स विल्सन ने अठारह सौ इकसठ में पेपर करेंसी एक्ट को लागू किया, जिसकी मदद से भारत में कागजी मुद्रा का चलन प्रारंभ हो गया था। चलिए प्रश्न नंबर चार की ओर चलते हैं।
प्रश्न नंबर चार है, ऑर्कॉट का घेरा किस कर्नाटक युद्ध का हिस्सा था? तो आपसे पूछा जा रहा है कि जो कर्नाटक युद्ध हुए थे उनमें से किस कर्नाटक युद्ध में ऑर्कॉट का घेरा डाला गया था। आइए देखते हैं इसका आंसर। तो इसका आंसर है द्वितीय कर्नाटक युद्ध। द्वितीय कर्नाटक युद्ध के अंदर ऑर्कॉट का घेरा डाला गया था। ये बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। यही प्रश्न है जो परीक्षा में कंपटीशन क्रिएट करते हैं, लोग टॉप लेवल पर जाते हैं और कुछ लोग बिल्कुल नीचे रह जाते हैं इन प्रश्नों को छोड़ने के बाद में। तो ऐसे ही कुछ प्रश्न अब आपको देखने को मिलने वाले हैं इस सीरीज के अंतर्गत। चलिए प्रश्न नंबर पांच की ओर चलते हैं। प्रश्न नंबर पांच है, देवगांव की संधि अंग्रेजों ने किस मराठा सरदार के साथ में की थी? आइए इसका आंसर देखते हैं। तो रघुजी भोसले के साथ में 17 दिसंबर 1803 को देवगांव की संधि अंग्रेजों के द्वारा और मराठों के द्वारा यहां पर की गई थी, रघुजी भोसले के साथ में। चलिए प्रश्न नंबर 6 की ओर चलते हैं। चलिए कोई बात नहीं, प्रश्न नंबर पांच दोबारा आ गया, कोई दिक्कत नहीं है। तो परसेप्ट ऑफ जीसस के लेखक कौन है? इसका आंसर है ग्रेस जेम्स जो है वो परसेप्ट ऑफ जीसस के लेखक हैं। देखिए जब प्रश्न पत्र सरल होता है तो आपसे पूछ लिया जाता है कि गबन गोदान इनकी रचना किसने की, या रामधारी सिंह दिनकर की किसी पुस्तकों के नाम पूछ लिए जाते हैं, एपीजे अब्दुल कलाम साहब की पुस्तक का नाम पूछ लिया जाता है। लेकिन जब वो प्रश्न पत्र जो है वो हाई लेवल का होता है, कठिन बनाया जाता है, तब आपसे ऐसे प्रश्नों को पूछा जाता है जो कुछ अलग, मतलब कि कुछ अलग टाइप के ही यहाँ पर लेखक होते हैं। तो परसेप्ट ऑफ जीसस के लेखक कौन है? तो ग्रेस जोन जेम्स जो है उन्होंने परसेप्ट ऑफ जीसस को लिखा है। चलिए प्रश्न नंबर छह की ओर चलते हैं। तो किस देश को तेल ताड़ का देश कहा जाता है? इसका आंसर आइए देखते हैं। तो जो नाइजीरिया है, नाइजीरिया को तेल ताड़ का देश कहा जाता है। चलिए प्रश्न नंबर सात की बात करते हैं। तो डोगर बैंक किसके लिए प्रसिद्ध है? इसका आंसर मछली उत्पादन के लिए डोगर बैंक प्रसिद्ध है। प्रश्न नंबर आठ है, लैम्बोर्डी का मैदान क्यों प्रसिद्ध है? तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि लैम्बोर्डी का मैदान कहां पर है और यह किस लिए प्रसिद्ध है। आइए देखते हैं। तो चावल उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है लैम्बोर्डी का मैदान और यूरोप में स्थित है। किस कॉन्टिनेंट में? तो यूरोप कॉन्टिनेंट में लैम्बोर्डी का मैदान स्थित है। चलिए प्रश्न नंबर नौ की ओर चलते हैं। पेरू जलधारा का एक अन्य नाम क्या है, यह आपसे पूछा जा रहा है। तो इसका आंसर देखते हैं। तो पेरू जलधारा को हम्बोल्ट जलधारा के नाम से भी जाना जाता है। GEOGRAPHY का यह प्रश्न है, MPPSC में यह प्रश्न पूछा गया है 2016 के अंदर। चलिए प्रश्न नंबर 10 की बात करते हैं। तो ऊंचाई के साथ तापमान घटने की दर को क्या कहते हैं? जैसे जैसे हम ऊपर जाते रहते हैं तो तापमान घटता चला जाता है, तो इस तापमान घटने की दर को क्या कहा जाता है साइंटिफिक लैंग्वेज में? तो आइए देखते हैं। तो नॉर्मल लैप्स रे कहा जाता है जब ऊपर हम जाते रहते हैं और जो टेम्परेचर है वो गिरता रहता है। चलिए प्रश्न नंबर 11 की बात करते हैं। तो प्रश्न नंबर 11 है, खजुराहो के सूर्य मंदिर किसके समय बनाए गए थे? चंदेलों द्वारा बनाए गए थे, आपको पता है, लेकिन किस चंदेल शासक के द्वारा बनवाए गए थे? तो आइए देखते हैं। तो विद्याधर चंदेल के द्वारा खजुराहो के जो सूर्य मंदिर है उनका निर्माण कराया गया था। खजुराहो कहां पर है? तो मध्य प्रदेश के छतरपुर जिले में खजुराहो स्थित है। और खजुराहो के मंदिरों के बारे में हम पूरी वीडियो एक बना चुके हैं। जो मध्य प्रदेश के प्रमुख मंदिर हैं उनसे संबंधित जो भी तथ्य हैं, जो भी फैक्ट हैं, दो वीडियो हमने दो पार्ट में वो वीडियो बनाई है, जाकर के जरूर देख लीजिएगा। सारे के सारे मध्य प्रदेश के मंदिरों के बारे में हमने आपको इंपॉर्टेंट फैक्ट चित्र के साथ में दिखाए हैं। ये वीडियो जैसे ही खत्म होगी तो आपकी स्क्रीन पर वो वीडियो भी लग जाएगी, यहीं से आप सीधे उस वीडियो को देख सकते हैं। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं।
प्रश्न नंबर बारह है, कुमार गंधर्व संग्रहालय मध्य प्रदेश में कहां पर स्थित है, यह आपसे पूछा जा रहा है। आइए इसका आंसर देखते हैं। तो देवास जिले में जो है कुमार गंधर्व संग्रहालय मध्य प्रदेश के देवास जिले में स्थित है। चलिए प्रश्न नंबर तेरह की ओर चलते हैं। तो मांडू में विजय स्तंभ का निर्माण किसने करवाया था? तो मांडू आपको पता होगा कि बहुत बेहतरीन यहाँ पर एक दर्शनीय स्थल है मांडू, जिसको कह सकते हैं टूरिज्म प्लेस है। तो वहां पर जो है विजय स्तंभ का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था, यह आपसे पूछा जा रहा है। तो इसका आंसर महमूद शाह के द्वारा मांडू में जो है विजय स्तंभ का निर्माण कराया गया था। एक प्रश्न और आता है कि परित्यक्त सिटी किसे कहते हैं, एबंडन सिटी किसे कहते हैं, मध्य प्रदेश की एबंडन सिटी किसे कहते हैं, मतलब परित्यक्त का मतलब होता है जिसे छोड़ दिया गया हो, तो मांडू को ही एबंडन सिटी ऑफ एमपी कहते हैं, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर चौदह की ओर चलते हैं। प्रश्न नंबर चौदह है, प्रोजेक्ट अस्तित्व जो है वो किससे संबंधित है? तो जैसा आपको यहां पर दिखाई दे रहा है गिद्धों के संरक्षण से संबंधित है प्रोजेक्ट अस्तित्व। तो याद रखिएगा प्रोजेक्ट अस्तित्व का संबंध गिद्धों के संरक्षण से है। चलिए प्रश्न नंबर पंद्रह की ओर चलते हैं। वाहिनी दरबार कहां पर स्थित है? MPGK के ये ऐसे प्रश्न हैं जो आपको पहली बार देखने को मिल रहे होंगे, कुछ ऐसे प्रश्न जो आपके पेपर में कंपटीशन क्रिएट करेंगे। अगर आप इस सीरीज को अच्छे से पढ़ लेते हैं तो वहां पर आप दूसरों से अलग हो जाएंगे, क्योंकि कंपटीशन बहुत हाई लेवल का है। छह जनवरी, छह फरवरी तक जो है दस लाख से ऊपर फॉर्म MP police में भरे जा चुके हैं। तो ध्यान दीजिएगा, आपके लिए महत्वपूर्ण है कुछ ऐसा कंटेंट जो आपको दूसरों से अलग बनाए, तभी आप इस रेस में आगे निकल सकते हैं। तो प्रोजेक्ट अस्तित्व गिद्धों के संरक्षण से संबंधित है। प्रश्न नंबर पंद्रह की बात कहते हैं तो वाहिनी दरबार कहाँ स्थित है? तो रीवा में स्थित है वाहिनी दरबार। और रीवा के ही राजा मार्तंड सिंह ने यहाँ पर जो सफेद शावक है जिसका नाम मोहन था, तो उसकी जो संतति उत्पन्न हुई थी, बहुत से राष्ट्राध्यक्षों की उसकी संतति दी थी गिफ्ट में। और कहा जाता है कि विश्व में जितने भी सफेद शेर पाए जाते हैं वो सारे के सारे सफेद शेर जो हैं वो मोहन नाम के सफेद बाघ की संतति हैं। तो विश्व का पहला सफेद बाघ भारत के रीवा में पाया गया था। कहाँ, किसके द्वारा पकड़ा गया था? तो महाराजा मार्तंड सिंह के द्वारा पकड़ा गया। तो आपको बता दें कि विश्व के सारे सफेद शेरों का जो पापा है वो मोहन है, याद रखिएगा। चलिए चलते हैं प्रश्न नंबर सोलह की ओर। पटलिया किस जनजाति की उप जनजाति है, यह आपसे पूछा जा रहा है। तो देखिए आंसर, तो भील जनजाति की उपजाति है कौन सी? पटलिया जनजाति, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर सत्रह की बात करते हैं। तो मुल्ला दो प्याजा की मजार कहां पर स्थित है मध्य प्रदेश में? तो हरदा जिले में मुल्ला दो प्याजा की मजार स्थित है। अब आपको एक प्रश्न और बता दें कि जो जिसके लिए ताजमहल बनवाया था शाहजहां ने, ठीक है, तो मुमताज महल की जो मृत्यु है बुरहानपुर में हो गई थी प्रसव पीड़ा की वजह से, तो उनकी जो कब्र है, जो ओरिजिनल कब्र है, वो बुरहानपुर में ही बनाई गई है। बाद में वहां से मुमताज महल को निकाल करके और शाहजहां के द्वारा आगरा में दफनाया गया था और ताजमहल का निर्माण वहां पर करवाया गया था। तो जो मेन कब्र है मुमताज महल की वो कहां पर है? तो मध्य प्रदेश के बुरहानपुर में मेन कब्र उनकी स्थित है, याद रखिएगा। चलिए प्रश्न नंबर अठारह की ओर चलते हैं।
पीसनहारी की मड़िया किस धर्म से संबंधित है? ये प्रश्न जब आया था तो लोगों ने यहाँ पर काफी क्वेश्चन क्रिएट किए थे कि ऐसा प्रश्न कैसे कहाँ से आ गया, ये तो आउट ऑफ सिलेबस है। लेकिन आउट ऑफ सिलेबस कुछ नहीं होता भाई, प्रश्न कहीं से भी आएगा एमपी पुलिस में और आप केस नहीं कर सकते हैं, आपको ऐसे प्रश्नों को भी पढ़ करके जाना ही होगा। तो पीसनहारी की मड़िया किस धर्म से संबंधित है, आइए देखते हैं। तो जैन धर्म से संबंधित है पीसनहारी की मड़िया, उज्जैन और भोपाल के मध्य में यह स्थित है, याद रखिएगा। चलिए प्रश्न नंबर 19 की बात करते हैं। तो दीनदयाल स्पर्श योजना किससे संबंधित है, आइए इसका आंसर देखते हैं। तो डाक टिकट से संग, डाक टिकट के संग्रह से संबंधित है दीनदयाल स्पर्श योजना। MPPSC का ही ये प्रश्न है, आया हुआ प्रश्न है। दीनदयाल स्पर्श योजना जो है डाक टिकट के संग्रह से संबंधित है। प्रश्न नंबर 20 की बात करते हैं। अनहोनी गर्म पानी का झरना कहाँ स्थित है? मध्य प्रदेश में। तो मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में अनहोनी गर्म पानी का झरना स्थित है। और मध्य, मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा की मिर्च महोत्सव, मतलब मिर्च जो है मध्य प्रदेश की छिंदवाड़ा की बहुत प्रसिद्ध है। और आपसे अगर पूछा जाता है कि मध्य प्रदेश में अभी हाल ही में मिर्च महोत्सव कहाँ पर हुआ है, तो निमाड़ी में मिर्च महोत्सव हुआ है। कहाँ पर? निमाड़ी में। नवनिर्वाचित जो जिला है निमाड़ी, नवनिर्मित जिला बावनवा भारत मध्य प्रदेश का, तो वहां पर मिर्च महोत्सव हुआ है। ओरछा महोत्सव कहाँ से संबंधित है? तो ओरछा से संबंधित है ओरछा महोत्सव। एक फैक्ट और बन जाता है कि जो विश्व धरोहर की सूची में मध्य प्रदेश के दो नए स्थानों को शामिल किया गया, कौन कौन से हैं? तो ओरछा और ग्वालियर को यूएनओ के द्वारा विश्व धरोहर की सूची में शामिल कर लिया गया है। ये सारे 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 के सारे प्रश्न ऐसे हैं जो परीक्षाओं में टपकेंगे ही टपकेंगे, तो याद कर लीजिएगा। ऐसे ही प्रश्नों की बेहतरीन सीरीज हमने चालू की है जो आपको दूसरों से अलग बनाएंगे। अपने दोस्तों के पास भी शेयर कर दीजिए जिसका चाहते हैं आपकी सिलेक्शन हो जाए आगामी जो भी एमपी में एग्जाम्स आने वाले हैं। ठीक है, तो ये थे महत्वपूर्ण 20 प्रश्न। कल ये प्रश्न 20 प्रश्न और आपके सामने आएंगे जो आपको दूसरों से अलग बनाएंगे। ठीक है, तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के पास शेयर कर कर दीजिएगा। और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे भाई मेरे दोस्त सब्सक्राइब करने में कोई बुराई नहीं है। नोटिफिकेशन बेल जरूर दबा दीजिएगा जिससे जैसे ही कोई वीडियो अपलोड हो आपके पास सीधे नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो जल्दी मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।